Hello everyone, welcome to Profound Education. आज की इस वीडियो में हम अपना अगला क्वेश्चन करेंगे इंटीग्रेशंस का। तो यहाँ पर हमने जो टॉपिक शुरू किया था वो Partial Fractions था और Partial Fraction के क्वेश्चन ही अभी तक हम कवर करते आए हैं और ये इसका अगला क्वेश्चन होगा। तो पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप Integration की डायरेक्ट वीडियो ये देखने वाले हैं कि आप डायरेक्ट अभी चैनल पे आकर सिर्फ सीधा ये वीडियो देख रहे हैं, तो आप प्लीज़ इस टॉपिक को, इस वीडियो को देखने से पहले Integration के स्टार्टिंग की वीडियोस देखिए, तभी आप इस टॉपिक को अच्छे समझ पाएंगे और जो भी क्वेश्चंस आगे हम कवर कर रहे हैं या इस वीडियो में कवर कर रहे हैं वो तभी आपको क्लियर हो पाएगा। तो पहले आप प्लीज़ वो Integration की वीडियोस देखिए। साथ ही हम यहाँ पे Partial Fraction वाला, अ, पार्ट कवर कर रहे हैं अभी इंटीग्रेशंस का, तो उसको देखते हुए चलते हैं इस क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है evaluate the integral, given integral आपको है ये x dot d x by x minus one, x plus five, two x minus one. अब यहाँ पर हमारे पास तीन केसेस हैं इस तरीके के लीनियर अलजेब्रा के लिए। अगर आप देखोगे ये लीनियर Equations है। मैंने आपको बताया था कि अगर तीन डिस्टिंक्ट लीनियर Equations हैं जिसके लिए आपकी पावर क्या है, वन है x की, ठीक है, तो हम यहाँ पर केस वन इंप्लीमेंट करेंगे। साथ ही एक और चीज कि Partial Fraction कैसे है ये भी हमने देखना सीखा था। जो यहाँ पर इसकी फॉर्म अगर आप देखोगे तो डिग्री ऑफ पावर क्या है यहाँ पे, ये ग्रेटर है इससे, तो ये मेरी एक प्रॉपर फॉर्म है Rational Functions की। तो ये सब चीज़ें हमने अपनी सीरीज में कवर किया हुआ है। आप playlist में जाके ज़रूर स्टार्टिंग से ही वीडियोस कवर कीजिए और हर एक टॉपिक को अच्छे से समझते हुए चलिए। तो सोल्यूशन में सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमें क्लियर हुआ कि एक केस वन यहाँ पे हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो केस वन इम्प्लीमेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको स्प्लिट करेंगे इंटीग्रेंड को Partial Fractions में। तो यहाँ पर मेरे पास तीन लीनियर Equations है, तो मेरे पास तीन वेरिएबल्स होंगे ए, बी और सी। इस तरीके से हम इसको लिख लेंगे। पहले आपको इस इंटीग्रेंड को ऐसे लिखना है विदाउट दिस साइन, सिर्फ आप dx हटा के Integration करने वाली फॉर्म में नहीं, अभी सिंपल आपको लिखना है इसको, फंक्शन को। लिखने के बाद फिर तीन Equations हैं, तो तीनों के लिए अलग-अलग variables, capital A by x minus one plus capital B by x plus five plus c by two x minus one. तीन फंक्शंस, तीनों के लिए अलग अलग, एंड वो साथ में ऐड हो रहे हैं। अब क्या करना है हमें, हमें नीचे जो आपके डिनोमिनेटर में है एक फंक्शंस उनको साथ में कर लेंगे मल्टीप्लाई। तो ये हमने इसको कॉमन कर लिया यहाँ पर, तो ये हो जाएगा x minus one, x plus five, two x minus one. अब अगर आप यहाँ पे देखोगे हमारे पास इसको सॉल्व कैसे करना है, इनको हम साथ में कंबाइन कैसे करेंगे, सिर्फ ए बी सी लिखना ही देना है यहाँ पे आपको। जो इक्वेशन, जो फंक्शन यहाँ नहीं है, हमने इनको एक डिनोमिनेटर बनाया है, तो न्यूमरेटर में भी हम ध्यान देंगे। ए है यहाँ पे, क्या नहीं है, एक्स, यहाँ पर एक्स माइनस वन है, इसके साथ क्या नहीं है, एक्स प्लस फाइव और टू एक्स माइनस वन। तो बाकी फंक्शंस को हम ए के साथ मल्टीप्लाई कर लेंगे। Same as it is, B के डिनोमिनेटर में एक्स प्लस फाइव है, कौन सा फंक्शन नहीं है, एक्स माइनस वन और टू एक्स माइनस वन, तो हम इन दोनों को यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे और लिख लेंगे साथ में। प्लस सी मल्टीप्लाई करेंगे किसके साथ, एक्स माइनस वन और एक्स प्लस फाइव के साथ। तो इस तरीके से मेरा ये पूरा न्यूमरेटर फॉर्म है इक्वेशन की और ये मेरी पूरी डिनोमिनेटर। पहले वो अलग अलग थे फ्रैक्शंस में, तो हमने इसे सॉल्व कर लिया। अब क्या करेंगे, जो ये पार्ट है ये कैंसिल हो जाएगा डिनोमिनेटर वाला इक्विवेलेंट करके, लेकिन जो बचा वो क्या है, एक्स और मतलब राइट हैंड साइड का न्यूमरेटर, उनको इक्वेट कर लेंगे आपस में, इक्वल किया, x is equals to n, पूरी इक्वेशन जो राइट हैंड साइड पे थी वो हमने एज इट इज लिख ली और उसको दे दिया इक्वेशन वन नाम। ठीक है, अब हम ये बाय पार्ट क्यों करते हैं, ताकि हम इस फॉर्म में लिख सकें इंटीग्रेंट्स को और इंडिविजुअली उनको Integrate कर सकें। तो उससे उससे पहले इनको Integrate करने से पहले हमें क्या चाहिए होगी वैल्यू ए और बी और सी की, ये तीन वेरिएबल्स की वैल्यू हमें चाहिए होगी यहाँ पे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो इक्वेशन है ना, इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे देखिए ये तीन तीनों के लिए अलग अलग करना है हमें। पहले कॉमन फाइंड आउट कीजिए कि किसी दो में क्या क्या कॉमन है। इसमें x प्लस फाइव है और c में x प्लस फाइव है, b में है नहीं। इसमें टू एक्स माइनस वन है, इसमें टू एक्स माइनस वन है, इसमें है नहीं। तो एक फंक्शन किसी दो में होगा, तो उस एक फंक्शन की वजह से हम उन दो वेरिएबल्स को जीरो कर लेंगे।
जैसे मान लीजिए यहाँ पर x प्लस फाइव है, x प्लस फाइव और कहाँ है, यहाँ है। तो अगर मेरे को ये इसको पूरा जीरो करना है तो यहाँ पर माइनस फाइव अगर मैं लिखूंगी, माइनस फाइव प्लस फाइव क्या होगा, जीरो हो जाएगा। जीरो से ए मल्टीप्लाई हुआ जीरो हुआ, जीरो से two x two multiply by five होगा, ये भी सॉल्व होगा, लेकिन उसको सॉल्व करने का फायदा नहीं है। हमारे पास ये पूरी फॉर्म मल्टीप्लाई होके फाइव से क्या आएगी, जीरो ही आएगी, ये पूरी जीरो हो गई and same as it is ये भी जीरो हो गया। तो सी और ए वेरिएबल जीरो हो गया माइनस फाइव रखने पर एक्स की वैल्यू। लेकिन बी की वैल्यू कुछ आएगी इसकी वजह से, क्योंकि यहाँ पर एक्स प्लस फाइव वाली इक्वेशन नहीं है ये जो यहाँ पर, तो इसके लिए हम बी की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे कि जब हम x माइनस फाइव पुट करते हैं तो। देन उसके बाद अब आपको दूसरा देखना है, यहाँ पर क्या है two x minus one, two x minus one और कहाँ पे है, इधर है बी में। तो मतलब अगर मैं x की जगह पर वन बाय टू रखूं, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो बचा क्या यहाँ पे वन बचा, वन माइनस वन क्या होगा जीरो, तो ये पूरा जीरो हो गया। सेम एज इट इज ये भी जीरो हो जाएगा, तो मेरे पास सी की वैल्यू आ जाएगी। तो ऐसे ही x की वैल्यू वन बाय टू रखने पर मेरे पास c की वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि a और b जीरो हो जाएगा, मतलब a और b की टर्म जीरो हो जाएगी, बचा सिर्फ c, और c को हम सॉल्व करके c की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। अब हमारे पास b भी आ जाएगा, c भी आ जाएगा, बचा a। तो a अभी यहीं रखिए, b और c में कॉमन देखिए क्या है, x minus one, x minus one, क्या वो a में है? नहीं। तो मतलब मैं यहाँ पर अगर पॉजिटिव का वन रखती हूँ, वन माइनस वन क्या होगा जीरो, तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, ये भी मेरा जीरो हो जाएगा, एंड इस तरीके से वन की वैल्यू मुझे यहाँ मिल जाएगी रखने पर, मतलब ए की वैल्यू मिल जाएगी। तो मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया कि put x is equals to minus one, x is equals to one and x is equals to one by two in the equation one. और ये मेरा कुछ सॉल्यूशन है यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पर माइनस फाइव रखा, b की वैल्यू आई, माइनस फाइव रखा x की जगह पर, minus five minus one, two multiply by minus five minus one. A और c वाली टर्म्स मैंने लिखी नहीं है क्योंकि वो जीरो हो गई। तो माइनस फाइव माइनस वन क्या होगा, माइनस का सिक्स, फाइव टू द टेन होगा जो कि माइनस का टेन आएगा, माइनस का टेन माइनस वन क्या होगा, minus eleven, minus minus cross multiply multiply हो रहे हैं दोनों ये, तो मेरे पास ये मल्टीप्लाई होके क्या हो जाएगा सिक्सटी सिक्स, एंड दोनों के साइन कैंसिल हो जाएंगे। बी की वैल्यू क्या आई, बी जो बी के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है सिक्सटी सिक्स को डिवाइड में लेके जाएंगे यहाँ राइट हैंड साइड ले जाके, लेफ्ट हैंड साइड ले जाके, और हम इनको इस तरीके से लिख लेंगे बी की वैल्यू जो कि क्या आई minus five by sixty six. हमें ये चीज़ क्लियर है? तो ऐसे ही मैंने ए और सी की वैल्यू फाइंड आउट की है।
सी में देख लेते हैं, ये वन बाई टू है माइनस वन, मतलब हम आधे में से एक माइनस कर रहे हैं तो आधा छोटा है, एक, एक के दो भाग करके आपको एक मिलता है, मतलब आधा आधा जोड़कर एक बनता है, तो यहाँ पर माइनस का वन बाई टू आएगा। एंड इसको आप फर्दर उस तरीके से भी सॉल्व करते हैं हम फ्रैक्शन सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर डिवाइड में टू लिखेंगे, वन में भी टू मल्टीप्लाई होगा तो सेम चीज़ यही आएगी। एंड फाइव बाई वन करेंगे, वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे टू, एंड देन ऊपर भी टू मल्टीप्लाई होगा, टेन हो जाएगा ये, तो ये हो जाएगा इलेवन बाई टू। टू से टू कैंसिल हो गया, एक बचा क्या इलेवन बाई टू। तो मेरे पास ये राइट हैंड साइड जाके क्या हो जाए, लेफ्ट हैंड साइड जाके क्या हो जाएगा, सी यहीं पे रख लेते हैं, एंड ये हो जाएगा ऊपर जाके मल्टीप्लाई वन के साथ, ये हो जाएगा नीचे डिवाइड में वन के टू के साथ, तो ये हो जाएगा माइनस का टू बाई इलेवन। तो मेरे पास ए बी और सी की वैल्यू आ गई, इसको फर्दर रख के और हम सॉल्व करते हैं, मतलब Integrate करते हैं तीनों को। तो यहाँ पर मैंने x बाय यही थी हमारे पास गिवन फॉर्म, इसको हमने पार्शियली पार्ट ऐसे किया Partial Fraction से, जो ए और बी और सी की वैल्यू आई थी मैंने ऊपर ना रख के सीधा बाहर कर ली, वन बाई सिक्स हो जाएगा minus five by sixty six हो जाएगा माइनस का टू बाई इलेवन। तीनों को इंडिविजुअली आप Integrate करते हुए दिखाएंगे। एंड देन क्या करना है, अब Integrate कर लीजिए। यहाँ पर हमें पता है क्या यूज होगा, Substitution Method. तो वन बाई एक्स वाले फॉर्मूला से लॉग लगेगा इस पे, तो लॉग Integrate करके हमारे पास क्या आएगा, लॉग और उसका फंक्शन जिसको हमें सब्सटीट्यूट किया है। हमें Substitution Method क्लियर है तभी हम इस स्टेट को बिना, मतलब मैं इसको और फर्दर नहीं सॉल्व कर रही हूँ कि Substitution Method यहाँ लगाकर देन फिर फर्दर इसको Integrate करूँ। हमें Substitution Method क्लियर है, मतलब अगर आपको नहीं क्लियर है तो प्लीज़ आप मुझे मेंशन कीजिए कमेंट बॉक्स में, एंड देन मैं उसके लिए सेपरेट वीडियो बनाऊंगी। सिर्फ बाय पार्ट वाले क्वेश्चन के लिए ही हम एक स्पेशल केस देख लेंगे जिसमें हम इनको Integrate कर रहे हैं, Integrate करके दिखा रहे हैं Substitution Method से। और हमारे पास सॉल्व करके क्या आएगा, log x minus one, log x plus five, log two x minus one plus c का constant, and this is the final answer. तो आज की वीडियो इतनी ही। हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट कीजिए। Thank you.